दोस्तों, ये कहानी एक कैथोलिक स्कूल की एक लड़की की है, जहां सेक्स लाइफ के बारे में बताया जाता है। ये लड़की इतनी इनोसेंट और शरीफ होती है जिसे मास्टरबेशन और सेक्स लाइफ के बारे में कुछ नहीं पता होता। इस मूवी में ये दिखाया गया है कि ये लड़की मास्टरबेशन करके कैसा कैसा फील करती है और कैसे कैसे बिगड़ती है। इस मूवी का नाम है Yes God Yes, की साल 2019 में रिलीज़ हुई थी। ये एक American comedy drama romance movie है। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। मूवी की स्टार्टिंग एक अमेरिकन कैथोलिक स्कूल में एलिस नाम की लड़की के साथ होती है, जिसका स्कूल में पहला दिन होता है। इस स्कूल के रूल्स काफ़ी स्ट्रिक्ट होते हैं, जहां लड़कियों की स्कर्ट स्केल से नापी जाती है। अगर वह घुटनों से नीचे हुई तो उन्हें सज़ा मिलती है। ये सज़ा है टपाटप टपाटप। फिर हम देखते हैं एलिस को, जो काफ़ी इनोसेंट और शरीफ लड़की है दिखने में, पर है नहीं। इसके कांड आपको आगे पता चलेंगे। इसके बाद स्कूल की पहली क्लास होती है, जो सेक्स लाइफ के बारे में होती है, जहां फादर मॉर्फी सभी स्टूडेंट को बताते हैं कि शादी से पहले सेक्स करना पाप है। सेक्स का मतलब है हमारी जनरेशन को आगे बढ़ाना, यानी बच्चे पैदा करना। ये मॉर्फी कम शरीफ थोड़ी है, मॉर्फी के कांड भी आपको आगे पता चलेंगे। वहीं क्लास में बैठा लल्लू मॉर्फी से बोलता है, सर मास्टरबेशन करना पाप है, लेकिन मॉर्फी को सब पता होता है कि लल्लू कितना शरीफ है। मॉर्फी लल्लू की इंसल्ट करते हुए कहता है कि मास्टरबेशन से बच्चे पैदा होते हैं क्या? तभी वहीं एक सुंदर और सुशील लड़की बोलती है, नहीं सर। वाह बेटे वाह, यहाँ लल्लू को कुछ नहीं पता और इस लड़की को सब पता है। समझ रहे हो ना भाई, ये कितनी शरीफ है। वहीं एलिस को कुछ पता ही नहीं होता कि क्या बात चल रही है। वो बस ध्यान लगा के उनकी बातें सुनती है और मुस्कुराती है। दोस्तों, इसे पता तो सब है। यहाँ देख लो, हमारे इंडिया में थर्ड और फोर्थ क्लास के बच्चे बच्चे पैदा करना सिखा देंगे तुमको। क्लास ओवर होने के बाद एलिस की बेस्ट फ्रेंड लॉरा आती है। वो कहती है, यार यहाँ के स्कूल कितने स्ट्रिक्ट हैं, मैं यहाँ पिलवा भी नहीं सकती। और ये सुनकर एलिस की भावना जाग जाती है। एलिस कहती है कि मास्टरबेशन करना पाप है क्या? लॉरा कहती है हाँ, जैसे खुद कितनी शरीफ है। वहीं लॉरा एलिस से कहती है, ये जो तुम टाइटैनिक मूवी का कार वाला सीन बार बार देखती हो ना, वो भी पाप है। इसके बाद एलिस अपने घर जाती है और अपने कंप्यूटर में AOL चैट पर अपने फ्रेंड से चैटिंग सेटिंग करती है। दोस्तों, जब पहले फेसबुक नहीं थी तो AOL चैट हुआ करता था। और वहीं एलिस को एक मेल आता है जिसमें उसे एक अश्लील फ़ोटो दिखाई देती है। फिर वही लड़का उसे मेल में ASL बोलता है, लेकिन एलिस समझ नहीं पाती ये क्या है और वो उससे इसका मतलब पूछती है। इसका मतलब होता है एज, सेक्स, लोकेशन। वहीं ये शरीफ लड़की उल्टा सीधा बायोडाटा देती है और वो लड़का एलिस से उसकी फ़ोटो मांगता है। तो एलिस उसे अपनी फ्रेंड की फ़ोटो सेंड कर देती है, जिसे देखकर वो कहता है तुम बहुत खूबसूरत हो।
इसके बाद वो एलिस से सेक्स चैट करने लगता है, लेकिन एलिस को कुछ समझ नहीं आता। लेकिन एलिस को कुछ समझ नहीं आता है, वो कंफ्यूज हो जाती है और फिर वो अश्लील फ़ोटोज़ को सेंड कर देता है, जिसे देखकर एलिस रह नहीं पाती और अपनी स्कर्ट में हाथ डाल देती है और मास्टरबेशन करने लगती है। तभी उसकी मोम की आवाज़ आती है और एलिस घबरा के उठ जाती है। अगले दिन स्कूल में एक काली भसांड लड़की आती है और वो लॉरा की पार्टी की बात करती है। लॉरा कहती है, तुम मेरी पार्टी में नहीं आई थी। वहीं काली भसांड कहती है, मैं स्कूल की तरफ से एक टूर पर गई थी, लेकिन एलिस के बारे में मुझे बहुत कुछ सुनने को मिला। एलिस ने वेट का सैलेड टेस्ट किया है। ये सुनकर लॉरा शॉक्ड हो जाती है। वो एलिस से कहती है, तुम ये सब कैसे कर सकती हो? एलिस कहती है, मुझे तो इसका मतलब भी नहीं पता और ये तुम क्या बोले जा रहे हो और किस बारे में बात कर रहे हो। दोस्तों, जिन लोगों को सोलो टोस्ट का मतलब पता है वो कमेंट करके बताएं, जिनको नहीं पता मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। लॉरा कहती है, ये सब छोड़ो, तुम ये बताओ तुम मेरी पार्टी में क्यों नहीं आई थी? वो काली भसांड कहती है, मैं कॉलेज की तरफ से एक वीकेंड पर गई थी जहां मेरी लाइफ पूरी तरह से चेंज हो गई और तुम्हें भी वहां जाना चाहिए। ये कहकर वो चली जाती है। इसके बाद एलिस एक चॉकलेट पेपर को लेकर चाटने लगती है और वहीं सभी लड़के ये देखकर हंसने लगते हैं। एलिस उन्हें घूरने लगती है और वहाँ से चली जाती है। एलिस मॉर्फी के पास जाती है और उससे अपने गुनाहों की माफ़ी मांगती है। मॉर्फी कहता है, और कोई गुनाह तो नहीं है? ये सुनकर एलिस घबरा जाती है क्योंकि उसने अपने मास्टरबेशन वाला गुनाह नहीं बताया था। एवल चैट से क्रेज में आकर एलिस स्कूल टूर पर साइन कर देती है। टूर पर पहुंचते ही एलिस लॉरा से पूछती है, यह हॉट लड़का कौन है? लॉरा कहती है, ये मजाक है क्या? तुम इस लड़के को नहीं जानती? ये हमारे स्कूल के फुटबॉल टीम का कोच है। एलिस उसे देखकर अपना कंट्रोल खो देती है। तभी नीना नाम की लड़की एलिस के पास आती है और उसे रूम दिखाती है। नीना कहती है, यहाँ घड़ी और फ़ोन अलाउड नहीं है, अगर तुम्हारे पास है तो मुझे दे दो, यहाँ से वापस जाने पर मैं तुमको वापस कर दूँगी। एलिस उसे अपनी घड़ी तो दे देती है लेकिन अपना फ़ोन नहीं देती। उसके बाद एलिस हॉल में जाती है जहां मॉर्फी ने सभी स्टूडेंट्स को एक छोटे से ग्रुप में बांट दिया था। एलिस का ग्रुप लीडर क्रिस होता है और ये देखकर उसके मन में लड्डू फूटने लगते हैं। वहीं मॉर्फी कहता है, तुम सबको यहाँ गॉड ने बुलाया है, यहाँ आपको ऐसा ऐसा सिखाया जाएगा जो आपकी लाइफ में हमेशा काम आएगा। लेकिन एलिस ने यहाँ कुछ और ही सीख लिया था। इसके बाद मॉर्फी सभी बच्चों को एक पेपर देता है। मॉर्फी कहता है, तुम्हारे साथ लास्ट ईयर से अभी तक क्या क्या हुआ है, इस पेपर में उन वर्ड्स पर सर्कल कर दो। वहीं एलिस बड़े प्यार से फास्ट वे में सर्कल कर देती है, लेकिन वो गलती से एक सर्कल को गलत कर देती है। टर्न ऑफ वो उसे बार बार मिटाती है लेकिन वो मिटता नहीं है। तभी टाइम ऑफ हो जाता है और वो जल्दीबाजी में उस वर्ड को काट देती है। तभी नीना वहीं स्पीच देने लगती है कि कैसे उसकी फैमिली उसे इग्नोर करती थी और यहाँ आने के बाद सब कुछ बदल गया। बदलेगा क्यों नहीं, क्योंकि यहाँ चुस्सा मारा जा रहा है भाई। सही खेल रही है बेटी।
इसकी कहानी भी आपको आगे पता चलेगी ये कितना शरीफ है। उसी रात एलिस अपने फ़ोन में गेम खेलती है और फ़ोन से वाइब्रेशन की आवाज़ आती है, तो एलिस अपने फ़ोन को अपने लेग्स के बीच में डाल लेती है और अजीब सा फील करती है। अगले दिन हम देखते हैं सभी स्टूडेंट्स जंगल में जाते हैं। वहाँ एक लड़की गिर जाती है तो क्रिस उसे उठा देता है। ये देखकर शरीफ एलिस को एक आइडिया आता है और वो जानबूझकर गिर जाती है। वहीं क्रिस उसे उठा के उसके रूम में ले जाता है। रूम में नीना आती है, वो एलिस से पूछती है तुम ठीक हो ना। वहीं एलिस के फ़ोन की रिंगटोन बज जाती है और नीना एलिस का फ़ोन उसकी दूर से निकाल लेती है और नीना कहती है मैंने तुमसे कहा था ना कि अगर तुम्हारे पास फ़ोन हो तो मुझे दे देना, मैं तुम्हारी कंप्लेंट अब फादर से करूंगी। वहीं फादर एलिस को वन वीक कैंटीन की सफाई करने की पनिशमेंट देते हैं। वहीं एलिस मॉर्फी का कंप्यूटर देखती है और उसमें AOL चैट ओपन करती है और सोलो टोस्ट का मतलब पूछती है, जहां उसे सभी लोग अलग अलग मतलब बताते हैं। तभी मॉर्फी की आने की आवाज़ सुनकर एलिस कंप्यूटर ऑफ कर देती है, लेकिन उसे शट डाउन नहीं करती। इसके बाद खाना खाते टाइम मॉर्फी आता है। वो कहता है मेरे कंप्यूटर पर किसने AOL चैट पर एडल्ट बातें की हैं, मैं ये तो पता नहीं लगा सकता, लेकिन गॉड सब देख रहा है। ये सुनकर एलिस डर जाती है। इसके बाद वो फिर से सफाई करने जाती है। वहीं वैट कचरा गिरा देता है। एलिस कहती है तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है। वैट कहता है तुम्हारी वजह से मेरा ब्रेकअप हो गया है। एलिस कहती है मैंने क्या किया, बल्कि तुम्हारी वजह से अब पूरा स्कूल मुझे बैड गर्ल समझता है। वहीं मॉर्फी आ जाता है और वैट को वहां से लेके चला जाता है, लेकिन वैट का हैंड बैंड वहीं गिर जाता है जिसमें उसका नेम लिखा होता है। किचन में सफाई करते टाइम एलिस शीशे से वैट और नीना को किस करते हुए देखती है और यही नहीं वो बड़े बड़े काम भी करेगी। तो ये है नीना के काले कांड, जो बनती है शरीफों की रानी। इसके बाद एलिस लॉरा से मिलती है। वो उसे नीना के बारे में बताती है, लेकिन ये सुनकर लॉरा कहती है तुम्हें उसके बारे में ये अफवाह नहीं फैलानी चाहिए और मुझे लगता है कि फादर के कंप्यूटर में तुमने ही एडल्ट चैट की है और तुमने ही वैट का सॉलिड टेस्ट किया है। और ये सुनकर एलिस काफ़ी सैड हो जाती है और सफाई करते टाइम वैट के बैंड को मॉर्फी के कंप्यूटर के पास रख देती है। तभी अचानक मॉर्फी वहां आ जाता है और वो कंप्यूटर में एक एडल्ट वीडियो देखकर मास्टरबेशन करने लगता है। ये देखकर वो बिलीव नहीं करती और अपनी आंखें को बंद कर लेती है। हाँ तो दोस्तों, ये है इन फादर का काला कांड। इसके बाद एलिस उदास होकर जा रही होती है। वहीं क्रिस उससे पूछता है क्या हुआ, तुम उदास क्यों हो, क्या तुम बात करना चाहती हो। वो एक टेबल पर बैठते हैं। वहीं एलिस उसे किस करने लगती है। क्रिस भी खुद को संभालते हुए उसे दूर करता है और कहता है ये सब गॉड के खिलाफ है। ये सुनकर एलिस उदास होकर वहां से चली जाती है। अगले दिन प्रे के टाइम एलिस चुपचाप वहां से निकल जाती है और पास के बार में चली जाती है। वहाँ एक बार टेंडर हीना एलिस से मिलती है और उसका उदास चेहरा देखकर कहती है क्या हुआ, एलिस कहती है ऐसा क्यों होता है, लोग जो होते हैं वो दिखते नहीं और एक फेकनेस चेहरा दिखाते हैं। हीना कहती है आजकल यही सबकी प्रॉब्लम्स है। एलिस कहती है मैं छोटी छोटी गलतियां करने से भी डरती हूँ। हीना कहती है बचपन में मैं भी कैथोलिक स्कूल में पढ़ी हूँ और मुझे पता है तुमको कैसा फील हो रहा है। फिर हीना कहती है चलो मैं तुमको ड्रॉप कर देती हूँ। जाते टाइम एलिस पूछती है क्या तुमको पता है कि सोलो टोस्ट का मतलब क्या है? ये सुनकर हीना हंसने लगती है। वो कहती है इसका मतलब होता है लिकिंग समवन डिक्स। ये सुनकर एलिस शॉक हो जाती है और मुस्कुराने लगती है। दोस्तों अगर आपको ये पता है तो आप मुझे कमेंट में इसका मतलब बताएं। नेक्स्ट मॉर्निंग जब सब ब्रेकफास्ट कर रहे होते हैं तो मॉर्फी आता है और वैट को अपने साथ ले जाता है। लॉरा एलिस के पास आती है और उसे सॉरी बोलती है। वो कहती है मुझे लगा था कि तुमने सर के कंप्यूटर से एडल्ट चैट की थी, मगर सच तो ये था कि वो वैट था, उसका बैंड कंप्यूटर के पास मिला, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। पर लॉरा को क्या पता था ये कांड एलिस ने किया है। एलिस कहती है कोई बात नहीं। लॉरा कहती है तुम्हें ये बात पता है क्या कि वैट एक गे है? एलिस कहती है क्या, लेकिन उसकी तो गर्लफ्रेंड है। लॉरा कहती है आज तक उसने एक किस भी नहीं किया और ये बात छुपाने के लिए उसने तुम्हारे साथ सोलो टोस्ट करने की अफवाह फैलाई थी। तभी वैट आता है। वो कहता है मेरी सारी गलतियों के लिए गॉड मुझे माफ़ करे। मॉर्फी कहता है और किसी को कुछ कहना है तो आ जाओ। वहीं एलिस हिम्मत बना के स्टेज पर आती है। एलिस कहती है किसी के बारे में झूठी अफवाह फैलाने से उसे कितना हर्ट होता है। लोगों को सबके सामने अपना फेक चेहरा नहीं रियल चेहरा दिखाना चाहिए। ये बातें सुनकर सब शौक हो जाते हैं और अपनी गिल्टी फील करने लगते हैं। अगले दिन एलिस स्कूल आती है। वहाँ क्रिस उसे देखकर छुपने लगता है। एलिस कहती है अब ऐसी कोई गलती नहीं होगी, तुम डरो मत, हम फ्रेंड्स बन सकते हैं। और वो दोनों एक दूसरे को हग कर लेते हैं। उसके बाद एलिस मुरली से अपनी गलतियों की माफ़ी मांगने जाती है, जहां वो कहती है मैंने एक गंदी वीडियो देखी है, मुझे पता होने के बाद भी मैंने वो देखी। मॉर्फी समझ जाता है एलिस उसकी बात कर रही है। वो शर्म से भर जाता है और एलिस को उसकी गलतियों के लिए ब्लेस करता है। एलिस खुशी खुशी अपने घर जाती है और टीवी ओपन करके टाइटैनिक मूवी का कार वाला सीन देख के मास्टरबेशन करने लगती है और उसे काफ़ी अच्छा फील होता है। यही मूवी का एंड हो जाता है। दोस्तों इस मूवी में हमें ये बताया गया है कि हमें अपना रियल फेस के सामने समाज में रहना चाहिए। दिखावा करके तो कोई भी रह सकता है, हमें अपना फेकनेस चेहरा नहीं दिखाना चाहिए। जो हमारा सच है, जो हमारा अतीत है, वही हमें दिखा के रहना चाहिए। तो कैसी लगी आपको मूवी? अगर आपको ये मूवी की स्टोरी पसंद आई हो तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो मिलते हैं आपसे ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में।